अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं butter cookies की रेसिपी लेके आई हूँ। उससे पहले अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबाएं। बराबर में ये बेल का आइकन प्रेस करने से आपको मेरी वीडियो सबसे पहले फ्री में देखने में मिलेंगी। वीडियो अच्छी लगे तो थम्स अप दें। ये देखिए butter cookies बिल्कुल बेकरी स्टाइल में कितनी क्रंची और कितनी सॉफ्ट, माशाल्लाह बहुत टेस्टी बनी है। टेस्ट किया है मैंने। चलें जी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ओवन को प्री हीट होने के लिए लगा दिया है और यहाँ पे Ingredients मैंने लिए हैं मैदा या all purpose flour 170 gram, चीनी 70 gram, butter 120 gram, vanilla essence 1 teaspoon, अंडा एक। रूम टेम्परेचर पे Egg यूज़ करेंगे, ठंडा Egg यूज़ नहीं करना बेकिंग के लिए। सबसे पहले एक बोल में मैं butter ऐड करूँगी। Ingredients की क्वांटिटी मैं डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दूँगी। रूम टेम्परेचर पर ही butter लिया है, बहुत ठंडा butter आपने नहीं लेना, उसमें चीनी अच्छे से मिक्स नहीं होती। और इसको मैं बीट करूँगी तकरीबन चार से पाँच मिनट अच्छी तरह से, ताकि इसमें लम्स ना रहें। अच्छे से बीट करना है ताकि इसकी कंसिस्टेंसी बहुत लूज़ हो जाए। कि इसी तरह से बीट करते जाएंगे। अब हम इसमें Sugar ऐड करेंगे। कोशिश करें कि पाउडर Sugar यूज़ करें, फिर आपको ज़्यादा बीट नहीं करना पड़ेगा। अगर दानेदार चीनी है तो फिर भी आप इसको तकरीबन सात से आठ मिनट तक आप बीट करेंगे, फिर आके इसकी अच्छी सी कंसिस्टेंसी आएगी। ये देखिए चीनी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब मैं इसमें Vennella essence ऐड करूँगी, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये 1 teaspoon ऐड किया है मैंने। बेकिंग में तमाम चीज़ों की मेजरमेंट एक्यूरेट रखते हैं। इसको थोड़ा सा भी कम या ज़्यादा करेंगे तो बेकिंग अच्छी नहीं होगी और आपकी जो रेसिपी है वो ठीक नहीं बनेगी। और साथ ही मैं इसमें Egg यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए मैंने Egg डाल दिया इसमें। अब इसको अगेन हम बीट करेंगे। फिर हमने इसे तीन से चार मिनट बीट करना है। बेकिंग में बहुत ज़्यादा बीट करने की ज़रूरत होती है। अगर आप हाथ से इतना बीट ना कर सकते हो तो आप इलेक्ट्रिक बीटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये देखिए काफ़ी लूज़ हो चुकी है इसकी कंसिस्टेंसी। अब हम इसमें all purpose flour या मैदा भी ऐड करेंगे।
ये देखिए, अब मैं मैदा ऐड कर रही हूँ इसमें। अब मैं स्पैचुला की मदद से इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फेंटने वाली चीज़ें जो हैं वो हमने पहले ही फेंट ली हैं अच्छी तरह से। अब जस्ट मिक्स करना है। ये आटा गूंदने वाले स्टाइल से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो आप इसको हाथ से भी अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। ये देखिए, अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है और ये एक अच्छी सी कंसिस्टेंसी में भी आ गया है कि हम इसे अपनी मर्ज़ी की शेप दे सकते हैं। अब यहाँ पे मैं बड़ी ट्रे में बटर पेपर ऐड कर रही हूँ। बटर पेपर से ये ट्रे के अंदर नहीं चिपकेंगे और इनको निकालने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। अब कुकीज़ को शेप देने के लिए मैं यहाँ पे पॉलीथीन बैग यूज़ कर रही हूँ। ये पॉलीथीन कोन बाज़ार में आसानी से मिल जाती है और इसके आगे मैंने नोज़ल लगाई है, जो केक की डेकोरेशन के लिए मैं यूज़ करती हूँ। अब ये तमाम बैटर मैं इसके अंदर ऐड करके इसको दोबारा से कोन की शक्ल दे दूँगी। अब ये देखिए, अब आप जौन सी भी शेप देना चाहें, स्क्वायर, रेक्टेंगल, सर्कल आप ऐसे दे सकते हैं। और जो नोज़ल है वो भी आप अपनी मर्ज़ी से कोई सी भी इसके आगे लगा सकते हैं, किसी भी शेप की, और डिफरेंट शेप्स भी यूज़ कर सकते हैं आप। अब इस मटेरियल से काफ़ी ज़्यादा कुकीज़ बन जाएंगी, तकरीबन दो ट्रे भर के इससे इजीली बन सकती हैं। ये देखिए, एक ट्रे तैयार हो चुकी है। अब मैं इसको गार्निश भी कर लेती हूँ। आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी से कोई सी भी गार्निशिंग की का जो भी मटेरियल आपको अवेलेबल हो आप यूज़ कर सकते हैं। मैं चोको चिप्स भी यूज़ कर लेती हूँ और चॉकलेट के क्रंच भी, ये जो चीज़ भी अवेलेबल हो उससे आप इसको गार्निश कर सकते हैं। मैं यहाँ पे चॉकलेट स्प्रिंकल्स यूज़ कर रही हूँ। इससे ये और भी खूबसूरत लगेंगे और हमारे पास डिफरेंट टाइप की कुकीज़ भी रेडी हो जाएंगी। कुछ हम सिंपल रखेंगे, कुछ को इस तरह से स्प्रिंकल करके गार्निश कर लेंगे। ये देखिए, अब ये ट्रे रेडी है। अब आप भी अपनी पसंद के तमाम ingredients इसके ऊपर लगा के इसको गार्निश कर सकते हैं। ओवन हमारा प्री हीट हो चुका है। अब मैं इसको ओवन में एडजस्ट कर दूंगी इन ट्रे को। अगर आपको ओवन अवेलेबल ना हो तो भी इसका सोल्यूशन मैं बताती हूँ। एंड में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको ओवन अवेलेबल ना हो तो आप कैसे इसको बेक कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने ये दोनों ट्रे इसके अंदर रख दी हैं और अब जी 35 मिनट के बाद मैंने इनको बाहर निकाला है। देखिए माशाल्लाह से कितनी अच्छी लुक आई है इनकी, बिल्कुल बेकरी स्टाइल। कलर देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। अब आप चाहें तो ऐसे ही इनको ठंडा होने के लिए छोड़ दें, चाहें तो आप इसको आ, किसी भी के ऊपर इस तरह से मैंने इनको जाली के ऊपर सेट किया है ताकि ये अच्छे से कूल हो जाएं और क्रंची भी रहें। इनको फ़ौरन आपने पैक नहीं करना वरना ये सॉफ्ट हो जाएंगे। इन, इनको आप किसी भी शीशे के जार में रख के महफूज कर सकते हैं। और ओवन में आपको बता रही हूँ, अगर आपको ओवन अवेलेबल ना हो तो आप किसी भी बड़े पतीले में रेत फैलाकर उसके ऊपर ये ट्रे रख के उसको एयर टाइट कर दें। तकरीबन पंद्रह मिनट में ये रेडी हो जाएंगे। और अगर आप रेत ना डालना चाहें, आप नमक भी डाल सकते हैं या बारीक बजरी रखें और उसके ऊपर अपनी बेकिंग ट्रे रख दें। बार बार आपने उसको खोल कर चेक नहीं करना, जस्ट एक ही दफ़ा आप पंद्रह मिनट के बाद उसको ओपन करेंगे तो ये बिल्कुल यही शेप आपको मिलेगी। मैं अक्सर जब लाइट वगैरह का ये कोई इशू हो तो मैं पतीले में भी ये बेक कर लेती हूँ और ये बिल्कुल इसी तरह से बेक होती हैं। कुकीज़ और नान खताई वगैरह इजीली उसमें बन जाती है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, खुश रहिए, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।